हेलो स्टूडेंट माइसल सैलिश कुमा मौरिया और आज हम अपने एमेस चोहान के क्वेशन आंसर के सीरीज को फॉर्दर कंटीन्यू करते हैं आज हम करेंगे आपके एलकोहल एथर्स एंड इपोक्साइड वाले लेसन से लेवल वन का क्वेशन नमबर 63 से कंप्लीट करेंग घ्रम के साथ यहां पए उसको डी कलर आई कर रहा है इसका मतलब क्या होगा जर्हा दिखना जो चीज इसको डी कलर आई कर रही है इसका मतलब वहाँ पे double bond present है ठीक double bond क्या है present होगा और जो इसको no reaction दे रही है यानि वहाँ पे unsaturation तो नहीं हो सकता double bond बोले या unsaturation बोले unsaturation तो नहीं हो सकता यह conclusion कर सकते हैं अब जरा sodium metal वाला case देखिए जो यह x के लिए था यह y के लिए था फिर x और y with respect to sodium metal देखिए bubble दे रहा है इसका मतलब वहाँ पे acidic hydrogen आपका present है ठीक और y bubble नहीं दे रहा है no reaction दे रहा तो वहाँ पे आप कहा सकते हो acidic hydrogen present नहीं है यहीं तो बात होगी वहाँ पे ठीक चलो यह दो conclusion ओ रहा गया एक last में Lucas वाला test देख लो लुकस वाले में no reaction आपको पता है जो three degree alcohol होता है वह बहुत तेज देता है बाकि one degree नहीं देता है तो यहां भी no reaction आ रहा है यहां भी no reaction बस इतने से question हो जाएगा chromic acid की जरुद भी नहीं पड़ेगी जरा देखने कोशिच करो देखो जो इसमें option भी है देखो यह इन सभी parameters पर आपका set बैट रहा है कैसे बैट रहा है जान से देखना देखो एक्स वाले में हमने पड़ा ना यहां पर देखिए एक्स वाले में क्या मोड़ा double bond present तो देखो इस compound में बी वाले option नों जो पहला option है एक्स वाला इसको मान लीजे यह x है और यह y है तो देखो एक्स वाले में double bond present है और जो उसके बगल वाला cyclic structure उसमें unsaturation नहीं प्रेज present है देखो एक्स वाला acidic hydrogen present था तो आपको पता होगा कि alcohol के अंदर यह वाला जो hydrogen होता है यह वाला जो hydrogen देगा तो यह जो बी option है ना यह हर parameters पर आपके सेट बेटा ठीक है chromic acid वाला टेस्ट भी देखोगे तो alcohol oxidize हो जाएगा 64 में हमें यहां पर पहले इस तरह का acid का structure दे रखा C double bond OH और इसकी reaction मुझे किसके साथ में करानी है LIH के साथ में करानी है देखो LIH तो आपको पता है lithium के उपर होगा plus charge metal है इसके उपर है H- और यहां से अगर यह हैच माइनस है तो यह क्या करेगा नो उसके यह acid के acid hydrogen के लेगा और यहां से इस तरह से hydrogen gas क्या हो जाएगी liberate out हो जाएगी तो जरा समा लीजे अगर इसने acid वाले hydrogen के लिया तो उसके बाद क्या structure बनेगा यह बच जाएगा C double bond OH यहां पर minus और यह हो जाएगा LI plus यह जो compound है यह L compound का structure बन जाएगा अब देखो simply इसके बाद हमे इसकी reaction किसके साथ में करानी है आप देखो करानी है CS3 LI के साथ में ठीक है तो यहां पर किस तरह से reaction होगी देखो यह O minus इस carbon के उपर attack करेगा और यहां से इस तरह से lithium आपका lose कर जाएगा तो आपका क्या बन जाएगा यहां पर देखे कुछ आपको इस तरह का structure देखने को म बन जाएगा यह हो जाएगा आपका compound M बन जाएगा ठीक है सिंपल सी reaction है इसमें तो कुछ ऐसा है और लास्ट में क्या करना है में लास्ट में इसकी hydrolysis करानी है H3O प्लस तो अगर आप इस ग्रूप को पहचान रहे हो यह वाले ग्रूप को पहचान रहे हो तो यह क्या है ester है यह पूरा का पूरा क्या है ester है और ester को जब आप water के साथ treat करते हैं तो होता क्या है यहां से इस तरह से उसकी breaking हो जाएगी ठीक है दो दोनों तरफ में break कर जाएगा एक तरफ alcohol बन जाएगा एक तरफ acid बन जाएगा तो देखो जो आपका alcohol बनेगा वो क्या हो और जो acid बनेगा वो इस तरह का cyclic structure और C double bond OH तो यह आपके acid और alcohol में टूटी जाएगा हमको इसको बताना था यह हो जाएगा मेरा compound N हो जाएगा ठीक है तो देख लो यह वाला acid आपको किस answer में बना के दे रखा है option number C में यह देखिए यहां पर बना के दे रखा है जो कि क् correct हो जाएगा बहुत सिंपल सा question है बहुत छोटे मोटे reactions के तुरूँ इसको करवा रहे थे ठीक आईए next question करते है question number 65 अब देखो यहां पर इस question में भी कुछ दम नहीं है ऐसा बस यहां पर structure ऐसी भयानक से बना दिए कि दिमाग में डर बैट जाता है जड़ा देखने का है वह कुछ इस तरह से यह हमारे पास बेंजिन रिंग हो गई यहां पर सी एच यह हो गया ओएच ठीक यह सी डबल बॉंड ओएच यह स्ट्रक्चर ठीक मेरे को इसकी reaction किसके साथ में करानी है जरा दिहान से देखिएगा CH3, CH2, OH के साथ में करानी है अब जरा दिहान से आप सोचने की कोशिश करो यह जो compound यहां पर दे रखा यह क्या है सर आपका यह है alcohol ठीक और इसके सामने यह जो functional group यहां पर present है यह क्या है आपका acid और alcohol और अगर आप धिहान से इस question हम देखोगे तो आप HCL यानि acidic condition भी दे है तो acidic condition में alcohol और acid अगर मिलते हैं तो क्या बन जाता है बिल्कुल सही यहां पर जो reaction हो जाएगी वह हो जाएगी esterification reaction आपको देखने को मिलेगी और esterification reaction में अगर मैंने direct लिखना चाहूं तो आपको पता ही होगा जैसे माली यहां पर में लिख देता हूं यहां पर जो हमारे सामने structure आएगी उसको मैं यहां पर ड्रॉख कर देखने को मिलती है तो यहां से भी basically होगा क्या कि इस acid का यह ओएच निकल जाएगा और इस alcohol का यह एच निकल जाएगा यह निकल के आपस में जुड़ जाएंगे तो यहां पर जो हमारे सामने structure आएगी उसको मैं यहां पर ड्रॉख कर देता हूं देखिए यह हो गई मेरे pengin ring यह हो गया CH यहां पर OH यह हो जाएगा C double bond O यह connect हो जाएगा यह alcohol वाले से O CH2 CH3 के साथ में यह मेरे सामने reaction हो जाएगी अब देखो यहां पर ध्यान से इसको म कराने इसकी reaction उम्रे को करानी है S O CL2 के साहथ में ८रे क quarter के साहथ में आपको पता होता रॉट करता क्या है अल्को को alcohol की OH को chlorine के अंदर कर देता है तो alcohol का OH यहां पर पर प्रेजेंट को जो नीचे alcohol bond O O CH2 CS3 यह मेरा final compound बन जाएगा ठीक ऐसा किस option में दे रखा ऐसा आप देखोगे तो यह option B में यहाँ पर यह बना के दे रखा जो की correct जाएगा आपके लिए question है यह जो given compound है इसका मेरे को यहाँ पर आयू pack name comment section में बताईएगा जो correct answer देगा उसको मैं pin कर दूगा वहाँ ठीक है दिखते कितने लोग इस compound का आयू pack बता पाते हैं आपका भी revision इसमें हो जाएगा ठीक